नमस्कार बहुत पहले मुझे याद है मैंने पिकपेन साइफर डिसकस किया था तो वह तो एज इंट्रेस्ट था आज भी अभी इंट्रेस्ट ही है क्योंकि इसमें ज्यादा डीप तो मुझे पता नहीं बस जो जो साइफर का थोड़ा बहुत भी अंडेस्टेंडिंग मुझ जाता है सीजर साइफर इसे पहले पिकपन साइफर को मैंने ऐसे ही डिसकस किया था जस्के ऐसे इंक्रिप्ट कर तो उसके मैथमेटिकल ज्यादा डेफ्ट मेने गयत है आज भी बस एक फॉर्मला है मैथमेटिकल उसके अलावा तो फिर चेंज ही करना है फ्रॉम प्लेंट छिए फैर एंड फैर दू प्लेंट है एक में हमें करना ही राइट यसपास फॉर्ट इंस्तुमें फिर्ट की 5 कि मैं इसमें से सघ्झ को नहीं दिखे इसके लिए हम कोई algorithm लगा के और किसी की के मदद से हम उसे convert कर देते हैं साइफर टेक्स्ट में ठीक है तो यहीं पर लगता है algorithm कोई की यूज करते हैं और इस process को हम लोग बोलते हैं encryption और इसका जो reverse तरीका होता है उसमें भी कोई algorithm ही लगता है ठीक है और उसमें हमें cipher text as a input रहता है कोई algorithm और की के मरत से हम उसे change कर देते हैं वापस plain text ठीक है और इस process को हम लोग description बोलते हैं कि यही काम करना है दो question है पहले में encryption करना दूसरे में decryption करना तो start करते हैं सबसे पहले तो Caesar cipher में होता क्या है Caesar cipher में प्लेन टेक्स्ट आपको पता है लेटर से बन बना है यह वर्ड इंस्ट्रूमेंट आई एंस्ट्रूमेंट इन सब लेटर से बना है तो हर इंडिविजवल लेटर को हम लोग सिफ्ट करते हैं जितने भी प्लेसेज हमें की बताएगा कि कितने प्लेसेज जाना है ठीक है तो यह की गिवन होता है तो उसके हिसाप से ऐसा कोई नहीं है कि Caesar cipher by default 3 लेता है बहुत जगत देखेंगे आप लेकिन जो भी की रहेगा उसके हिसाप से आपको चलना होगा तो अगर हम encrypt कर रहे हैं तो जो cipher text बनेगा that would be plain text plus k mod 26 अब यह mod कर क्या है जैसे let's say 3 mod 2 कोई बोलता है आपको तो हम लोग क्या करते हैं 3 को 2 से divide करते हैं ठीक है जो भी remainder आता है वो इसका answer होता है तो 3 को 2 से divide करें तो एक बार में आएगा और one as a remainder इसी लिए आए क्योंकि वान अब 2 से छोटा है तो further हो नहीं सकता जो remainder आता है वही इसका answer होता है तो अगर कोई जो है cipher text निकालना है तो plain text के हर letter पे की add करो और उसका mod ले लो 26 से तो corresponding cipher text आ जाएगा और यहीं अगर plain text चाहिए मैं Caesar cipher का फिलाल बात कर रहा हूं तो Caesar cipher के context में अगर देखें तो यहीं दो formula होंगे plain text की अगर बात की जाए मैं बहुत depth में नहीं जा रहा हूंगी तो वह क्या हो जाएगा जो cipher text है उसमें पीछे चले आएगे तो इस बर की minus हो जाएगा और mod 26 ठीक है तो this is called encryption क्योंकि यहां पर हमें cipher text मिल रहा है और यह हमें इसे बोलते हैं decryption क्योंकि यहां पर हमें plain text मिल रहा है ठीक है तो चली सबसे पहला question है उसमें encryption करने के लिए बोल रहा है क्योंकि cipher text हमें निकालना है that means obvious है कि वह encryption करने के लिए बोल रहा है हमारे पास instrument है अच्छा यह डबा भी मैं copy कर लूँगा इस डबा में कुछ नहीं है हमने 0 से start किया और हर letter को number दे दिया है तो a को 0, b को 1, c को 2, d को 3, e को 4 and so on, z को 25 ठीक है तो इसका मुझे जवरत परेगा एक copy मैं जहां जहां जाओंगा इसको लेके जाओंगा तो copy और यहां फे हमारा पहले problem के लिए यह सामने है पहला problem क्या है इंस्ट्रुमेंट को हमें ciphertext में convert रहे तो मैं लिख लेता हूं उसको लिए भी एक डबा बनाना जरूरी है डबा तो इंस्ट्रुमेंट आई एन एस पी आर यू एम ए एन पी और एस भी है अब हर एक लेटर पर वही फॉर्मला लगेगा तो क्योंकि हमें ध्यान की का वैल्यू 5 वहाय तो इस प्रॉब्लम के लिए के की वैल्यू 5 होगी फॉर्मला कौन से ला एगा साइफर टेक्स कूंकि निकालना है तो प्लेन टेक्स्ट में हम 5 एड करेंगे इस इस प्रॉब्लम के कॉंटेक्स्ट हो क्योंकि मुझे की का वैल्यू 5 और फिर मॉट 26 इससे कोई नंबर आएगा ठीक है अब उस नंबर को कर्स्पंडिंग जो भी आएगा तो यह तो आपका प्लेन टेक्स्ट हुआ और इसके नीचे मैं लिख दूंगा इसका साइफर टेक्स्ट ठीक है तो यह मेरा इधर का पहला प्रॉब्लम इसी से बन जाएगा ठीक है तो चलिया स्टार्ट करते हैं तो आई को पहले करते हैं आई को टेवल बहुत लोग रिजनिंग वाले प्रॉब्लम्स को करते हुए इसको याद कर लेते हैं मुझे अभी तक तो याद नहीं हुआ आगे बहुष में हो जाए तो अलग बात है तो आई के लिए हमें एट है एट क्या है यहां पर एट होगा प्लेन टेक्स्ट की कर्रस्पोंडिंग नमबर ठीक है तो डैट मिंस आई के लिए एट है तो अब जब आई आई को हम करेंगे एक एक दू तो करके दिखा देता हूं इसके बाद से यहनलोग जल्दी- zit करेंगे तो जब आई की बात चल रही है तो जो तो साइफर टेक्स्ट हो वह कैसे मिलेगा आइका वैल्यू है एट है आइका वैल्यू एट है मारे पास एट प्लस फाइफ थर्टीन मॉड 26 कि मॉड हाले कि इतना इंपोर्टेंट फिलहाल नहीं है क्यों की है वह छोटा है अब यह जीरो टाइमस में होगा ठीक है यह जीरो टाइमस में होगा रिमेंटर 13 में जाए तो छोटे नम्मर में तो यह कुछ ज्यादा फर्थ नहीं पड़ता तो जो सी के वैल्यू है यह थर्टीन आ गए और थर्टीन के कर्सपांडिंग क्या है हमारे पास थर्टीन के कर्सपांडिंग एन है अच्छा अब एन का देखते हैं एन के लिए थर्टीन है थर्टीन में फाइव एड होगा अगें वह एटीन जब 26 से डिवाइड होगा तो हमारे पास यह तभी मॉड आपको यूज होता हुआ दिखेगा आपको लेगा अभी क्या ही जरुवत है इसका जब नंबर्स एक्सीड कर जाएंगे ने 25 से तब आपको कि अभी फर्क नहीं पर रहा है न क्योंकि जीरो टाइमस में ही हो रहा है तो वही रिमेंडर आ रह और फिर अगला S के लिए देखते हैं तो S है 18 18 प्लस 5 करेंगे आप 23 23 मॉड 26 तो 23 आएगा विचिस X और T के लिए करेंगे आप तो T है 19 19 प्लस 5 24 मॉड 26 अगें 24 आएगा 24 के लिए क्या है Y है आर के लिए देखते हैं, आर है 17, 17 प्लस 5, 22, 22, 26, विल कम आप तो बी 22 ओंली, and 22 is W, यू के लिए देखते हैं, यू है 20, 20 प्लस 5 करेंगे, अभी भी 25 है, तो रिमेंडर अभी भी 25 ही, एक सेगंड, क्या कर रहे हैं, यू के लिए कर रहे हैं, तो यू है 20, 20 प्लस 5, 25, 25 मौट 26, 25 आएगा, तो Z आएगा, M को देखें, तो M है 12, 12 प्लस 5, 17, 17 मौट 26, 17 ओंली, E है 4, 4 प्लस 5, is 9, 9 अगेन, अब तो quickly आपको लग रहा होगा, कि J आएगा, अच्छा मैंने यहां 17 क्यों लिख दिया, यहां पर मुझे आड लिखना चाहिए था, N है हमारे पास 13, तो 18 आजाएगा, T है हमारे पास 19, तो 24 आजाएगा, S है हमारे पास 18, तो 23 आजाए, अरे 18 तो S, 24 तो Y, और S का X तो आना ही था, पहले भी हम लोग कर चुके है, वैसे 23 मतलब X, तो यह आपका encrypted text या फिर cipher text बोले, तो NS जो भी है, यह आगया, ठीक है, क्या किया, अच्छा आप बोलेंगे कि कभ यूज होगा इसका, मतलब जैसे, लेट से आपके पास वैन है, ठीक है, अब वैन है और इसमें मैंने 7 ले लिए, की की वैल्यू, तो V के वैल्यू है, 21, 21 प्लस 7, 28 मौट 26 और इस बार 28 मौट 26 में, यह वन टाइम में जाएगा और रिमेंटर 2 आएगा और 2 के corresponding value, देखरो तो इस बार different value आ रहा है, ऐसा नहीं है कि 28 मौट 26 की value इन दोनों में से ही कोई एक आ जा रहा है, ठीक है, पहले इसमें क्या हो रहा था, कि हर बार वह नंबर ही आ रहा था, जिस नंबर को डिवाइड कर रहे था न, वह ही नंबर आ जा रहा था, तो हमें कोई फर्क नहीं दिख रहा था, यहां पर दिख रहा है आपको, एक different number आया, विचिस 2, और 2 मतलब C होगा, अगें एक लिए देखें तो साइद फर्क ना परें, क्योंकि A का 0 है, 0 प्लस 7 इस 7, 7 मौड 26 विल बिकम 7 अल्ली, और 7 मतलब H, और N का देखें तो 13 प्ल है encrypted text, ठीक है पहला problem हमने कर लिया, दूसरे में इसको हमें करना है, decrypt with a shift of 3, ठीक है, तो इसको decrypt करना है, थोरे बरे में लिख लेते हैं, कि H, डबल ओर, अब एक बार O को कर लो गए, तो दोबारा मत करना, सेम ही value आएगी, वो ध्यान रख लाँ, डबल में रख लेकर नहीं करना है, और इसको उठाकर रख लेते हैं यह आपे, ठीक है, तो चलो start करते हैं, तो इस बार ध्यान देना है, की के value क्या है हमारे पास, की के value है 3, तो क्या formula हो जाएगा, plain text, will be, cipher text, minus 3, mod, 26, क्योंकि यह जो है, cipher text है, यहां से में plain text तक आना है, ठीक है, चलो, तो start करते हैं, स्टार्ट करते हैं, यहां पे, तो k, मतलब 10, 10 minus 3, मतलब 7, 7 mod 26, मतलब 7 ही होगा, 7 मतलब h, ठीक है, clear, चलो, और, मतलब यह भी आप देख पा रहे होंगे, कि इधार, simple काम चल रहे है, k से, k का करना है, अगर, तो k से 1, 2, 3, तीसरा जो नमबर पीछे है, वही आ रहे है, ठीक है, तो अभी कुछ खास mod का मतलब आपको नहीं देख रहे है, ठीक है, अच्छा, h में क्या करना है, h का value है, 7, 7-3 will be 4, और 4 के corresponding e है, mod, बहुत छोटे values हैं तो फर्क नहीं पर रहे है, 26 यह उससे बड़ा value होगा तो फर्क परेगा, अच्छा, o को देखें, तो 14 है, 14 में से 3 गया, 11 mod 26, तो 11 ही आएगा और 11 का मतलब हो गया l, तो दोनों जगह l आ जाएगा, और r को देखें, तो r, 17 है, 17 में से 3 गया 14, मतलब o, hello, अच्छा answer दिख रहे है, मतलब सही होगा, तो hello है यहां पर, तो यह आसान था, इसमें भी मैं बता दू कि अगर, कुछ, इसमें, की की value, 26 का समझ रहे हो ने कि तभी इसका existence होगा, जब कुछ बरे values आएंगे, तो उसको भी हम लोग देखेंगे, जैसे कि हमने उपर देखा था तो अभी तो एक simple problem दो से पता चला, आपको at least more की understanding तो मिल गए होगी, बाकी Caesar cipher का भी knowledge मिल गया हो, कभी मौका मिलेगा तो वापस Caesar cipher पर आएंगे, वरना बाकी cipher पर भी थोड़ा द्यान दे देते हैं, फिर वापस तो आते ही रहेंगे इस सब पर, तो अभी तक हमने दो cipher, एक family देखा है Caesar cipher, एक pig pen cipher, बाकी भी दिखते रहेंगे, बहुत दो का रहें उताटम जाएंगे, वर हमने दो एक